नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं क्रेजी फिलोसफी। मैं हूं आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जब कोई आपके प्यार की वैल्यू ना समझे तो क्या करें। जब आपकी कोई कदर ही ना करे, जब कोई आपकी फ़िक्र ही ना करे, चाहे आप कितने भी अच्छे हो, चाहे आप कितने भी सही हो, चाहे आप कितनी भी रेस्पेक्ट करते हो सामने वाले इंसान की, कितनी भी उसको वैल्यू देते हो, कितना प्यार करते हो, उसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता इस बात से। When somebody doesn't value you and your love, उस केस में क्या करना चाहिए, उस कंडीशन में क्या करना चाहिए। अब आप लाइफ की एक ऐसी कंडीशन में हो जहाँ पे आपने सामने वाले इंसान को सब कुछ आप देते हो, ठीक है, जितना आपसे बन सकता था आपने उसके लिए किया, आपने उतनी केयर करी, आपने उतनी रेस्पेक्ट करी, आपने उतना प्यार दिया, आपने उतनी मोहब्बत दी, लेकिन बदले में आपको क्या मिला कि सामने वाले इंसान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। He doesn't give a damn about you, she doesn't give a damn about you. अब ऐसे केस में हम क्या करें? अब यहाँ पे हम कंफ्यूज हो जाते हैं। हमें लगता है या तो हमारे अंदर वैल्यू नहीं है, या तो सामने वाला इंसान वैल्यूएबल नहीं है, या फिर अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं क्या कर सकती हूँ इस लड़के के लिए, इस लड़की के लिए, क्योंकि हमने तो भैया हमारी ओर से जितनी कोशिशें थी वो सारी कर ली, हमने मत्था भी टेक लिया सामने वाले इंसान के सामने, उसके पैर भी पकड़ लिए, गिड़गिड़ा भी गए, रो भी लिए, माफ़ी भी मांग ली, सॉरी भी बोल ली, सब कुछ कर लिया हमने, लेकिन उसको फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ से, उसको मतलब ही नहीं है सामने वाले इंसान को, चाहे वो एक लड़का है चाहे वो एक लड़की है। अब उस कंडीशन में क्या करना चाहिए? ठीक है मेरे दोस्त, यहाँ पे दो चीज़ें आती हैं, मैं आपको बताना चाहूँगा। The very first thing is कि या तो आपके प्यार में उतनी वैल्यू नहीं है, या तो सामने वाले इंसान में वो बात नहीं है। आपके प्यार में उतनी वैल्यू नहीं है मतलब मैं प्यार का नाम तो नहीं लूँगा, आप में इतनी वैल्यू नहीं है, और दूसरा या तो सामने वाले इंसान में वो बात नहीं है। आप में इतनी वैल्यू नहीं है, या तो आप बहुत ज़्यादा अवेलेबल रहते हो सामने वाले इंसान के लिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप अवेलेबल रहोगे उतने ही कम वैल्यूएबल बन जाओगे। सम, समझ रहे हो आप? अवेलेबल का वैल्यूएबल से बहुत बड़ा रिलेशन है। जितना ज़्यादा अवेलेबल उतना कम वैल्यूएबल। अपनी वैल्यू आप डिक्रीज करते जाओगे। आप हमेशा अवेलेबल रहो सामने वाले इंसान के लिए, आप अपनी वैल्यू खो दोगे। सामने वाले इंसान को यही लगेगा कि यार <clears throat> ये तो ऐसे ही है, ये तो एवी है, इसको फ़र्क नहीं पड़ता, ये तो बस मतलब he'll take you for granted, she'll take you for granted. जब कोई भी इंसान आपको ग्रांटेड लेता है तो क्या होता है जानते हो ना, they stop caring about you, they stop caring about you, और आप उनको फ़र्क भी नहीं पड़ेगा इस चीज़ से। तो सबसे पहले अपनी वैल्यू, अगर आपको लगता है कि आपकी वैल्यू नहीं है, आपके प्यार की वैल्यू नहीं है, तो उन वैल्यूज़ को बढ़ाना स्टार्ट करो, उन वैल्यूज़ को गेन करना स्टार्ट करो, इंक्रीज़ करना स्टार्ट करो, अपनी वैल्यू इंक्रीज़ करना स्टार्ट करो। इसके ऊपर मैंने स्पेसिफिकली एक वीडियो में बात करी है, उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा कि खुद की वैल्यू कैसे बढ़ाएं। दो तीन वीडियो शायद मैंने इस टॉपिक के ऊपर बताए हैं, आप ज़रूर देखिए उन चीज़ों के बारे में, और आपको पता चलेगा कि यार कैसे मैं अपनी वैल्यू बढ़ा सकता हूँ, कैसे सामने वाले इंसान को फील होगा कि मैं वैल्यूएबल हूँ, मेरी भी इज्जत है, मेरी भी रेस्पेक्ट है, मेरा भी प्यार है, मेरे अंदर भी वो चीज़ है, मेरे अंदर भी सेल्फ रेस्पेक्ट है, उसको भी कम से कम ये रियलाइज़ होगा।
दूसरा ये स्टेप था कि या तो सामने वाले इंसान में वो बात नहीं है, समझ रहे हो आप? एक कहावत है, खुद को अपनी नज़रों में गिराना छोड़ दो और जो ना समझे उसे समझाना छोड़ दो। चाहे सामने वाला इंसान है, ठीक है, वो नहीं समझता है, आपने चाहे कितनी मिन्नतें कर ली, रो रहे हो, गा रहे हो, गले फाड़ के चिल्ला रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, उसको फ़र्क नहीं पड़ता तो नहीं पड़ेगा। अगर वो नहीं समझना चाहता ना तो नहीं समझेगा। चाहे आप कुछ भी कर लो, चाहे आप चादर चढ़ा लो, चाहे आप मन्नतें मांग लो, चाहे आप उसके सामने नारियल फोड़ दो, चाहे चुनरी चढ़ा दो, चाहे कुछ भी कर लो, फ़र्क नहीं पड़ेगा उसको। ही और she will not care about you, that's a harsh truth. और अगर आपकी वैल्यू है उसके नज़रों में तो डेफिनेटली सर्टेनली वो आपकी वैल्यू करेगा, वो आपको उतनी प्रायोरिटी देगा, वो आपको उतना महत्व देगा, वो आपको उतनी इंपॉर्टेंस देगा। समझ रहे हो आप? और अगर आपकी वैल्यू है ही नहीं उसके नज़रों में, कोई मतलब नहीं है उसको। और जो इंसान है जो नहीं समझता है, आपको क्या लगता है उसको समझाने का कोई फ़ायदा है? आप ही मूर्ख बन जाओगे। अगर आप एक ऐसे इंसान को समझा रहे हो जो फूल है, जिसको समझ में ही नहीं आता है, जो समझना ही नहीं चाहता है, वो क्या समझेगा? एक तो है कि उसको समझ में नहीं आता है, यहाँ पे है समझना ही नहीं चाहता। जो इंसान समझना ही नहीं चाहता उसको चाहे आप कितना भी समझा दो, उसको उसके सामने रो लो, गिड़गिड़ा लो, चिल्ला लो, ये कर दो, वो कर दो, फांसी लगा लो, मर जाओ, कोई मतलब नहीं है उसको। ये है जीवन का कड़वा सत्य। ठीक है मेरे दोस्त, उसको फ़र्क नहीं पड़ेगा, उस लड़के को फ़र्क नहीं पड़ेगा, उस लड़की को फ़र्क नहीं पड़ेगा जिसके चक्कर में हो आप, जिसके साथ रिलेशनशिप में हो आप, क्योंकि उसकी नज़रों में उतनी वैल्यू आपने क्रिएट नहीं करी है। उसकी नज़रों में या तो आपने वैल्यू खो दी है या फिर आपने क्रिएट नहीं करी है। दो चीज़ें हैं मेरे दोस्त। तो चाहे दोनों चीज़ों से खुद को समझो कि अगर आपकी वैल्यू नहीं है, अगर आपके प्यार की वैल्यू नहीं है, तो अपनी वैल्यू जनरेट करना स्टार्ट करो, अपनी वैल्यू इंक्रीज करना स्टार्ट करो। इन द सेम वे अगर आपको लगता है कि सामने वाला इंसान नहीं समझेगा, तो उसको समझाना बंद करो, समझाना छोड़ दो। उसको समझाने का कोई फ़ायदा नहीं है। आप खुद और डिप्रेस्ड हो जाओगे, आप खुद और स्ट्रेस्ड हो जाओगे, आप खुद और टेंस्ड हो जाओगे, टेंशन में आ जाओगे कि क्यों नहीं समझता है। जैसे एक टीचर है, एक बच्चा है, टीचर समझा रहा है बच्चे को, समझा रहा है, समझा रहा है, बच्चा समझना ही नहीं चाहता। एक तो है कि जो समझता नहीं है वो समझ जाएगा, लेकिन एक ऐसा बच्चा है कि जो समझना ही नहीं चाहता है कि मेरे को तो समझना ही नहीं है भैया, उसके दिमाग में उसके अंदर यही बातें हैं कि मेरे को तो समझना ही नहीं है, इनकी बातें तो पागलों वाली होती है, इनकी बातें तो ऐसी होती है, इसको लेना ही नहीं है, इसको घुसाना ही नहीं है कान में। तो क्या होगा, वो टीचर उस बच्चे को कभी नहीं सिखा पाएंगे, थक हार के वो डिप्रेस्ड हो जाएंगे, वो परेशान हो जाएंगे, कहेंगे यार अपने हाथ ऐसे पीछे कर लेंगे, भैया राम राम निकल लो।
यही कहना चाहता था आपका दोस्त होस्टर कोच, मेरे दोस्त, कि अगर ऐसा चल रहा है आपके रिलेशनशिप में, आपकी लाइफ में, ऐसी कंडीशनिंग है आपकी, ऐसी कंडीशन में हो आप, ऐसे सर्कमस्टेंसेस में हो, तो मेरे दोस्त दो चीज़ें करो। या तो खुद की वैल्यू बढ़ा के देख लो, अगर कुछ होता है then that's fine, it's okay. अगर फिर भी नहीं होता है तो खुद को पागल बनाना बंद करो और आगे बढ़ो चुपचाप। चुपचाप, एक समझदार इंसान की पहचान होती है कि चुपचाप, वो कम बोलता है, चुपचाप आगे बढ़ जाता है, चुपचाप आगे निकल जाता है। ठीक है मेरे दोस्त, बस इतना ही कहना चाहता था आपका दोस्त host coach Anand. Thank you so much for watching this video. Stay connected, stay blessed, God bless you मेरे दोस्त। जय हिंद, जय भारत।